नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का लक्ष्य विजय चैनल में, जो कि आप लोगों का प्यारा चैनल है। और मैं RAJESH SIR आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इस चैनल में। और हम लोग रोज की तरह से जो प्रतिदिन होने वाली घटनाएँ जो राष्ट्रीय यानी नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर एक इतिहास बनाकर चली जाती हैं, एक अमिट छाप बनाकर चली जाती हैं, जो एक लंबे समय तक हमारे आपके लिए जीवन पर प्रभाव भी डालती हैं। प्रभाव हम लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है। जब हम एग्जाम की ओर जाते हैं तो ऐसी कुछ घटनाएँ हैं जो हमसे पूछी जाती हैं। वो एक अलग बात है कि शायद वहाँ पर यह सवाल नहीं पूछा जाता कि 2 दिसंबर के दिन ये हुआ था कि नहीं हुआ था, लेकिन उन 2 दिसंबर के दिन, क्योंकि आज 2 दिसंबर का दिन है और मैं आपको आज के तिथि से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में बताऊँगा जो कि आपसे कभी भी पूछा जा सकता है। अब ये अलग बात होगा कि वो सवाल जो पूछा जा सकता है वो हिस्ट्री का भी हो सकता है, वो सवाल आपके ज्योग्राफी का भी हो सकता है, वो सवाल आपके किसी कारणवश चर्चा में आए करंट अफेयर को भी ले को हो सकता है। यानी कुल मिलाकर अगर हम लोग अपने इस आ, सेशन को गौर से देखें, ध्यान से देखें, तो एक बात तो साफ है कि इस सेशन का बहुत ज्यादा अच्छा प्रयोग हम कर सकते हैं अपने प्रतियोगी, अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम को लेकर। और इसी बात को ध्यान में रखकर मैं रोज बिना किसी नागे के इस बात का कोशिश करता हूँ कि आपको प्रमुख तौर पर उस दिन की घटनाओं के तौर पर, ऐसा भी हो सकता है कि किसी दिन इतनी कोई महत्वपूर्ण घटना न रही हो जिस पर किसी भी तरह का सवाल बनने की गुंजाइश न हो, तो शायद मैंने न रखा हो, एक अलग विषय है। लेकिन अधिकांश तौर पर ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिनको मैं आपके सामने लेकर आता हूँ, उसको हम लोग याद करेंगे, कर लेते हैं, करेंगे इसलिए क्योंकि वो हमारे लिए जीएस के किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जा सकते हैं और इतना ही नहीं, किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। वो यूपीएससी, सीएससी हो सकता है, स्टेट पीसीएस हो सकता है, आपके स्टेट लोअर के एग्जाम हो सकते हैं, एसएससी जैसे एग्जाम हो सकते हैं। तो 2 दिसंबर के दिन होने वाली महत्वपूर्ण घटनाओं को हम लोग एक-एक करके समझते चले जाते हैं और जानते चले जाते हैं कि क्या-क्या महत्वपूर्ण घटनाएँ हुई, वो हमारे लिए किस प्रकार से इंपॉर्टेंट है। पहली घटना की ओर चलते हैं और पहली घटना है आपके अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को लेकर। मैं थोड़ा सा अपने आप को यहाँ पर छिपा लेता हूँ क्योंकि मेरे पिछले हिस्से पर अगर आप देखेंगे तो शेडो आ रहा होगा। शेडो का मतलब है मेरे हिस्से से आप मेरी उपस्थिति से देख नहीं पा रहे होंगे, तो मैं अपने आप को थोड़ा सा हाइड कर लेता हूं, जिससे आपको सारी चीजें बड़े साफ तौर पर दिखाई पड़ती चली जाएंगी। तो आज ही के दिन 2 दिसंबर की अगर बात करते हैं और 1776 के वर्ष की अगर बात करते हैं तो 1776 के वर्ष में स्वीडन, जो कि यूरोप का एक देश है, वहां की अगर बात करें तो वहां पर एक कानून लाया गया और वो कानून था प्रेस की स्वतंत्रता अधिनियम, freedom of press. Freedom of press का मतलब होता है अपनी बात को बोलना, अपनी बात को कहना, और वो तरीका आपका लिखावट के साथ भी हो सकता है, वो तरीका आपका बोलने की आज़ादी के साथ भी हो सकता है। राइट टू स्पीक हो गया, कम्युनिकेट जर्नलिज्म हो गया, यानी कुल मिलाकर डेमोक्रेटिक राइट हो गया, यानी अपने अभिव्यक्ति को, अपनी बात को, अपने विचारों को कहने का एक प्रकार से ताकत दिया गया। तो 1776 में आज ही के दिन स्वीडन के द्वारा प्रेस की स्वतंत्रता अधिनियम को लागू करते हुए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को रखा गया और ये अधिकार देने वाला स्वीडन दुनिया का पहला देश बन गया। और अगर मैं आज के अपने भारतीय संविधान को भी देखता हूं तो अगर आप भारतीय संविधान को देखते हैं तो आपको याद होगा भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 19 ए जो कहता है वो फ्रीडम टू स्पीच स्पीच की बात करता है, यानी कि बोलने की और अभिव्यक्ति की आजादी की बात करता है। आर्टिकल 19 ए के तौर पर, ए के तहत इसको हम लोग देखते हैं, याद करते हैं। मैंने अभी आपसे कहा था कि ये जो सेशन मैं आप लोगों के लिए रोज ला रहा हूं, ये इसको इस तरह से मत याद कर लीजिएगा, मत सोचिएगा कि सिर्फ इतिहास का एक दिन है, बल्कि ये वो दिन, ये वो घटनाएं होती हैं जो कि आपके जीवन से जुड़ी हैं। अभिव्यक्ति की आजादी आपके जीवन से जुड़ा हुआ मामला है। अभिव्यक्ति की आजादी आपके जीवन से जुड़ा हुआ एक मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट है, जो कि कई सारे देशों के संविधानों से चला, भारत के संविधान में भी है और हम प्रत्येक भारतीय को यह अधिकार है और ये सबसे पहले स्वीडन में लागू किया गया था। इस एक्ट के तहत जितने भी आपके पब्लिक पब्लिकेशंस हैं, जितने भी आपकी चीजें पब्लिक की जाएंगी, यानी प्रकाशन होंगे, यानी जो प्रेस होंगे, उनके ऊपर सेंसरशिप, यानी कि उनके ऊपर जो तमाम प्रकार के जो न छापने के, न बोलने के, यानी एक प्रकार से आपकी आवाज को न उठाने का जो आ, अधिकार था, यानी जो राजाओं के पास अधिकार था, उसे खत्म करते हुए लोगों को अपनी बात को कहने का अधिकार दिया गया। एक बहुत बड़ी आजादी थी, एक बहुत बड़ी स्वतंत्रता थी, जिसकी शुरुआत आपको दिखाई पड़ेगी। इसी तरह से एक और घटना की ओर चलते हैं और वो घटना फ्रांस के एक बहुत बड़े राजा, फ्रांस के एक महान राजा, जिनको हम लोग Nepolian Bona Part के नाम पर जानते हैं। 1804 के वर्ष में, यानी आज ही के दिन, Nepolian Bona Part का नोट्रे डेम डी पेरिस जगह का नाम है, जहां पर उसका राज्याभिषेक किया गया और उसे फ्रांसीसी सम्राट का ताज पहनाया गया। Nepolian Bona Part के द्वारा फ्रांस में एक नई विधि संहिता को लागू किया गया, जिसे नेपोलियन संहिता के नाम पर जाना जाता है। और अगर नेपोलियन को याद किया जाए तो नेपोलियन दुनिया के महानतम सेनापतियों में था। फ्रांस ही नहीं बल्कि फ्रांस के बाहर यानी यूरोप के कई हिस्सों पर नेपोलियन के द्वारा कब्जा किया गया। और मैं आपको भारतीय इतिहास से जोड़कर एक तथ्य और बता दूं, ये रिवीजन का पार्ट है आपके जीवन में और आपके कंपटिटिव एग्जाम में बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है कि नेपोलियन नेपोलियन जो कि फ्रांस का राजा था, जिसने बड़े क्षेत्र पर अधिकार किया था, भारतीय इतिहास में भी एक ऐसे राजा हैं जिनकी तुलना नेपोलियन से की जाती है और वो है गुप्त वंश के राजा, जिन्हें समुद्रगुप्त के नाम पर जाना जाता है। उनको भी भारत का नेपोलियन कहा जाता है। नेपोलियन जो अपने जीवन के अंतिम दिनों में पराजित हो गया था, सेंट हेलेना द्वीप पर उसे बंदी बनाकर रखा गया और वहीं पर अंतिम तौर पर उसकी मृत्यु हो जाती है। वो एक अलग विषय है कि वो उसके जीवन की पराजय उसके जीवन का अंतिम समय बन जाएगा, उसके जीवन के उसके महानता के लिए एक तरीके से अंकुश और बंदिश बन जाएगा। इसी तरह से एक और घटना को देखते हैं और वो है एक संघ का बनना, जिसे नाम दिया जाता है संयुक्त अरब अमीरात। आज ही के दिन 1971 के वर्ष में संयुक्त अरब अमीरात यानी कुछ सात अमीरातों ने मिलकर के एक संघ बनाया था, जिसको नाम दिया गया था यूनाइटेड यूनाइटेड अमीरेट स्टेट। यानी कि एक तरीके से अगर देखा जाए तो उसे संयुक्त अरब, यूनाइटेड अरब अमीरेट्स के तौर पर, मैंने शायद स्टेट्स बोल दिया था, यूनाइटेड अरब अमीरेट्स के तौर पर जाना जाता है। ये जो अमीरत अमीरत शब्द है, अमीरात शब्द है, ये बेसिकली अरबी भाषा का शब्द है, जिसका मतलब होता है रियासत। रियासत मतलब स्टेट। और कुल मिलाकर सात अलग-अलग रियासतें थीं जिन्होंने मिलकर इस संघ को बनाया। नक्शे में आप उनको देख सकते हैं। उनमें से सात में से छह ऐसे हैं जो कि आज के दिन यानी 2 दिसंबर के दिन यूएई का पार्ट बने थे छह। एक जो सातवें नंबर का रहा वो उन्नीस सौ बहत्तर में बनेगा। इनमें अगर हम लोग बात करें तो देखिए सबसे बड़ा क्षेत्र आता है जिसको अबू धाबी के तौर पर जाना जाता है, ये आप देख सकते हैं। यूएई का सबसे बड़ा पार्ट जिसे अबू धाबी कहा जाएगा। इसके अलावा दुबई है, आप देख सकते हैं, शारजा है, इसके अलावा अजमान है, इसके अलावा उम अल क्वैन है जिसको आप ये देख सकते हैं, इसके अलावा जिसे फुजैराह कहा जाता है ये है आपका। और 1972 में जिसे हम लोग रास अल खमाए के तौर पर जानते हैं, ये ये कुल मिलाकर सात अलग-अलग एक जमाने में ये अलग-अलग देश, अलग-अलग रियासतें हुआ करती थी जिन पर ब्रिटिश कॉलोनी यानी ब्रिटिशर्स का, अंग्रेजों का उपनिवेश के तौर पर ये हुआ करते थे। लेकिन आगे चलकर ये मिलकर एक अलग संघ, एक अलग सत्ता के तौर पर अपने आप को स्थापित करते हैं। राजनीतिक तौर पर अगर चलकर देखा जाए तो सातों अमीरात, सातों रियासतें मिलकर एक काउंसिल बनाती हैं और वो काउंसिल अपना प्रधानमंत्री चुनती है और इन सभी देशों से संबंधित जो आपके एक्सटर्नल अफेयर हैं, इस तरह के जितने भी मामले हैं, उनको उसी काउंसिल और उसी प्रधानमंत्री के द्वारा निर्धारित किया जाता है। एक दुखद घटना 2 दिसंबर के तौर पर है और उसे हम लोग याद करते हैं भोपाल गैस त्रासदी को लेकर। जो भोपाल गैस की त्रासदी हुई वो एक प्रदूषण और बहुत बड़ी त्रासदी के तौर पर था, इसीलिए प्रतिवर्ष 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। भोपाल मध्य प्रदेश का हिस्सा है, मध्य प्रदेश की राजधानी है, जहां पर फिलहाल वर्तमान समय की अगर बात करें तो चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। कल 3 तारीख का दिन होगा जिस दिन नतीजे आने आएंगे और क्या होगा, कौन सत्ता पर आएगा, कौन मुख्यमंत्री बनेगा, ये तो कल के आने वाले नतीजों पर निर्धारित हो पाएगा। हम लोग उसी भोपाल और उसी मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं। उन्नीस सौ चौरासी का वर्ष था और भोपाल की एक संयंत्र जिसे यूनियन कार्बाइड के तौर पर जाना जाता है, 2 और 3 दिसंबर की रात को इस संयंत्र से कुछ जहरीले रासायनिक गैस का रिसाव हुआ और जिसने एक बड़ी भयानक त्रासदी को जन्म दिया, जिसमें कई सारे लोगों की मृत्यु हो गई। इसे दुनिया ने और दुनिया के कई देशों के द्वारा इसे दुनिया की सबसे भयानक त्रासदी के तौर पर स्वीकार किया और यही कारण रहा कि इसको आगे चलकर भारत ने भी इसको स्वीकार किया, करना ही था। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस के तौर पर इसको मनाया जाने लगा और याद किया गया उन लोगों को जिन्होंने बिना किसी अपराध के अपनी जान को कुछ गलतियों की वजह से, अब वो गलती क्या थी, किसकी वजह से हुई, क्या हुआ, ये एक अलग विषय बन जाता है, लेकिन कुछ गलतियों की वजह से बहुत सारे लोगों को अपना जान गंवाना पड़ा। बहुत सारे लोग एक लंबे समय तक बीमार रहे, विशेषकर जो लंग्स को लेकर परेशानियाँ रहीं बहुत लंबे समय तक, इसका प्रभाव दिखाई पड़ता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं जो कि हम लोगों के जीवन को प्रभावित करती हैं, सिखाती हैं कि हमें वो गलतियाँ नहीं करनी चाहिए जो जीवन में कोई भी कर सकता था या हो जाता है, जिसका परिणाम मानव जाति को झेलना पड़ता है, मानव जाति को उस परिणाम को उठाना पड़ता है। तो आज की जो महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं वो मैंने आपके सामने रख दी हैं और मैं आपको फिर से याद दिला दूँ कि मंडे, मंडे का मतलब हो जाएगा, मंडे का मतलब हो जाएगा 4 दिसंबर। 4 दिसंबर से मैं आप लोगों के लिए शाम 5 बजे 5 पीएम पर, 5 पीएम पर मैं आप लोगों के लिए लाइव क्लास लेकर आऊँगा। जो पोल मैंने आप लोगों को दिया था, जिसमें मुझे अधिकांश लोगों ने उत्तर किया, उत्तर दिया, उस आधार पर मैं इस बात को और इस टाइम को फिक्स कर रहा हूं। तो शाम 5 बजे लाइव क्लास होगा, जिसमें, जिसका पोल मैंने फिर आप लोगों से मांगा था कि आप लोग बताइएगा कि आप क्या पढ़ना चाहते हैं। तो अधिकांश लोगों ने जिस भाग को पसंद किया है वो है ancient Indian, ancient Indian history. तो हम लोग अपनी शुरुआत एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के साथ करेंगे, लेकिन जल्दी ही मैं आपको एक बात और बता दूँ कि हम लोग इंडियन पॉलिटी की भी क्लास लेकर आने वाले हैं। इंडियन पॉलिटी की भी क्लास, बस उसका भी मैं थोड़ा सा शेड्यूल देख लूँ ताकि मैं आपको दोनों विषयों पर लगातार अधिक से अधिक और वो नॉलेज और वो इंफॉर्मेशन दे पाऊँ जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण बन जाती हैं। और अभी तक जो मेरा पिछला रिकॉर्ड रहा है, जो आप लोगों ने पढ़ा है, उसमें लगभग लगभग मैं अगर मानकर चलूं तो मेरे द्वारा पढ़ाए जाने वाले विषय की अगर बात करता हूं तो मैंने जितने विषयों को पढ़ाया लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में 90 परसेंट क्वेश्चन आप लोगों के 90 प्रतिशत सवाल आप लोगों के एग्जाम में आए हैं। 90 प्रतिशत सवाल आप लोगों के परीक्षाओं में पूछे गए हैं। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि जिस भाषा, जिस लैंग्वेज में मैंने उनको एक्सप्लेन किया घटनाओं को या चीजों को, कंटेंट को, थोड़ा भाषा बदल कर आया, लेकिन सवाल जरूर आया। और ये जो रेशियो है, ये जो स्ट्राइक है, ये 90 परसेंट का स्ट्राइक है। ये स्ट्राइक कोई कम नहीं है, ये एक बहुत बड़ा स्ट्राइक है। अगर हम लोग 90 प्रतिशत तक अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो फिर हम अपने सफलता के शीर्ष पर चलते हुए दिखाई पड़ेंगे। बस जल्दी से जल्दी आप इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके bell icon जरूर बजा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलती चली जाए, आपकी क्लास किसी भी तरह से मिस न होने पाए। और ये मेरा telegram channel है, इसको जल्दी से जल्दी इस पर ऐड हो जाइएगा, क्योंकि इन सभी क्लास के जो लाइव क्लास हैं, इन सभी लाइव क्लास के कंटेंट पीडीएफ फॉर्म में मैं इसी telegram channel पर दूंगा, तो आपके पास उसका सॉफ्ट कॉपी भी हो जाए और एक्सप्लेनेशन तो मैं करूंगा ही करूंगा। साथ ही साथ किसी और जानकारी के लिए, किसी और समस्या से अगर आप पढ़ाई लिखाई की समस्या से अगर आप परेशान हैं या कोई दिक्कत है, तो फिर आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो बच्चों फिलहाल आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं और आपसे अब हमारी अगली मुलाकात होगी। उस मुलाकात में मैं कुछ और बातें, कुछ और मुद्दे आपके सामने लेकर आऊंगा। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, शुक्रिया और खुश रहिए, मस्त रहिए। बस ध्यान रखिएगा, सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिए, क्योंकि आपके द्वारा किया गया सब्सक्राइब और bell icon मेरे लिए एक तरीके से अमृत का काम करेगा, अमृत कुंड बन जाएगा मेरे लिए। और मैं नहीं चाहता, मतलब मुझे ऐसा नहीं लगता कि आप लोग मुझे अमृत देने से चूकेंगे, तो कृपया मुझे अमृत दीजिए, अमृत जीवन देता है। इसका मतलब आप मुझे सब्सक्राइब करके एक प्रकार का जीवन देंगे जिसके लिए मैं इंतजार कर रहा हूं। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अगली मुलाकात ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ करते हैं। Best of luck, good bye.